Subscribe to our channel and hit the bell icon. नमस्कार दोस्तों, Creo Parametric के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज Creo Parametric में नया कमांड सीखते हैं दोस्तों। ओपन करते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो मेरा कमांड रहेगा वो सारा यहाँ पे Drawing पे बेस्ड रहेगा, ठीक है। आज Drawing मॉड्यूल को हम लोग चालू करेंगे, ठीक है। और इसमें देखेंगे कैसे एक हम लोग थ्री डी डायग्राम या टू डी डायग्राम का यहाँ पे एक Drawing व्यू क्रिएट करते हैं फाइनली, क्योंकि जो भी मेरा Part असेंबल होगा या Part जो भी मैन्युफैक्चरर होगा, ठीक है दोस्तों, उसको जब फील्ड में हम उसको मान लीजिए असेंबल करेंगे या कहीं पे भी मान लीजिए मैन्युफैक्चर करेंगे तो उसके लिए मुझे टू डी Drawing का ज़रूरत पड़ता है दोस्तों, ठीक है। तो उसीलिए यहाँ पे एक Drawing का मोड दिया गया है दोस्तों, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग बारी बारी से समझेंगे दोस्तों, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, यूज़ डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, हम डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। और दूसरा use drawing model file name, इसमें अगर आप टिक मार दीजिएगा दोस्तों तो जो Drawing का नाम रहेगा, ठीक है, जैसे सपोज Part जीरो जीरो वन करके सेव रखते हैं, गियर वन या गियर टू या सपोज कुछ भी Part रहे मेरा, मान लीजिए मशीन वन मशीन टू का, तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे फाइल नेम जो आपका मशीन वन मशीन टू आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। और अगर खुद आप लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको अनटिक करके यहाँ नाम लिख दीजिए, ठीक है, ठीक है, लिखे। और इसमें बाय डिफ़ॉल्ट नहीं करके हम ओके करते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शंस खुलेगा, use template, empty with format और एम्प्टी, ठीक है। तो सबसे पहले हम एम्प्टी में चालू करते हैं दोस्तों, ठीक है। एम्प्टी में क्या है यहाँ पे तीन तरह का, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप और वेरिएबल, ठीक है। पोर्ट्रेट में देखिए यहाँ पे साइज डिफाइन किया हुआ, कौन कौन सा पेपर का साइज है, A zero, A one, A two, A three, A four से लेके अप टू ए तक। उसी तरह लैंडस्केप में भी यहाँ पे वही सेम है। और वेरिएबल में अगर आप यहाँ पे साइज डिफाइन करना चाहते हैं इंचेज या मिलीमीटर में, तो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। फिलहाल हम लैंडस्केप लेके चलते हैं और साइज सपोज हम लेते हैं ए टू, ठीक है, और यहाँ पे ओके करते हैं। तो देखिए मेरा ये शीट निकल जाएगा और ये जो बॉर्डर है आपका, ये ये आपका शीट का दोस्तों साइज है दोस्तों, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। तो ये मेरा हो गया एम्प्टी वाला हो गया टैब, ठीक है। इसको कट करते हैं और फिर से ओपन करते हैं। अभी देखिए एम्प्टी विथ फॉर्मेट दोस्तों, ठीक है। एम्प्टी विथ फॉर्मेट में दोस्तों क्या है, हम लोगों के पास यहाँ पे जो है आपका Creo Parametric में पहले से कुछ प्री डिफाइंड फॉर्मेट आपके इंस्टॉल है दोस्तों, ठीक है। आप यहाँ ब्राउज पे क्लिक कीजिए तो देखिए यहाँ बहुत सारे फॉर्मेट आ गए, ठीक है। इसको प्रीव्यू करना है तो देखिए यहाँ पे ये इतने सारे हैं, ठीक है, सात आठ किस्म के हैं, ठीक है। सपोज ये फॉर्मेट लेते हैं सी वाला और इसको ओपन करते हैं, ओके करते हैं। देखिए ये मेरे पास फॉर्मेट आ गया दोस्तों। यहाँ पे नाम वगैरह आपका लिखना है, कंपनी का नाम, drawing का नेम, मॉडल, साइज, तो आप यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये हो गया सेकंड वाला। उसके बाद मेरा यहाँ पर आता है देखिए यूज़ टेम्पलेट दोस्तों, ठीक है। तो टेम्पलेट्स में देखिए दोस्तों यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टेम्पलेट्स यहाँ पे डिफाइन कर किए गए हैं, A zero, A one, A two, A three, ठीक है। ठीक है, क्योंकि अभी मेरा यहाँ पे एक भी drawing यहाँ पे इंसर्ट नहीं है, इसलिए टेम्पलेट देखिए यहाँ ओके करने नहीं दे रहा दोस्तों, ठीक है। तो हम एक जो है यहाँ पे मॉडल को सपोज इन करा लेते हैं, ये ब्राउज वाला क्लिक करके, ठीक है। और अब हम इसमें टेम्पलेट देखिए यहाँ पे हाईलाइट हो गया, ठीक है। आप जिसमें लेना है सपोज सी drawing, सी पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जस्ट यूज टेम्पलेट पे क्लिक करके यहाँ ओके कर लीजिए। देखिए तो आपका यहाँ पे जो मेरा गियर था दोस्तों, ठीक है, ये मेरा कंप्लीट आपका यहाँ पे इसका व्यू जो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। ये पहले से मेरा प्री डिफाइंड टेम्पलेट था कि यहाँ पे इसका जो है ये व्यू लेगा, इसका फ्रंट व्यू लेगा, इसका साइड व्यू लेगा, ठीक है। ये पहले से डिफाइन किया हुआ था ऑलरेडी, ठीक है। तो अगले आने वाले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों टेम्पलेट्स कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है, उसको डिटेल में। चलिए तो फिलहाल अभी इसमें देखते हैं क्या क्या ये यहाँ पे ऑप्शन है, इसको समझते हैं। सबसे पहला यहाँ पे है लॉक व्यू दोस्तों, ठीक है। अभी जैसे इसको सेलेक्ट करते हैं तो ये सेलेक्ट करने के बाद इसको मूव करने दोस्तों नहीं देगा, ठीक है। लेकिन जब लॉक व्यू को यहाँ पे टिक मार लीजिएगा, ठीक है, और इसको जब मूव कीजिएगा, देखिए देखिए मूव करने दे रहा, देख रहा है, क्लियर है, इसको लॉक कर लीजिए, अब मूव करने नहीं देगा, ठीक है। ये शीट वन को यहाँ पे अगर रीनेम करना है तो आप बस इसको माउस का डबल लेफ्ट क्लिक कीजिए और यहाँ पे नाम दे दीजिए अपना, ठीक है। चलिए न्यू शीट अगर क्लिक करना है तो यहाँ पे आप प्लस का सिंबल कर सके क्लिक कर सकते हैं, ठीक है, या फिर यहाँ पे क्लिक करके न्यू शीट, ठीक है। शीट टू, शीट थ्री हो गया, ठीक है। इसको डिलीट करने के लिए यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। शीट सेटअप पे क्लिक कीजिए, आप यहाँ से भी जा सकते हैं शीट सेटअप में। दूसरा आप यहाँ से माउस का राइट क्लिक करके सेटअप पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अगर इनकेस अगर आपको इसको चेंजेस करना है सपोज, ठीक है, अभी इंचेस में है, एम एम में करना है तो आप एम एम में ला सकते हैं। और दूसरा drawing का नाम यहाँ चेंज करना है तो आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और साइज अगर चेंज करना है यहाँ पे तो आप साइज को दोबारा रिडिफाइन यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। शो फॉर्मेट, अगर फॉर्मेट जो ये बैकग्राउंड का जो बॉर्डर है इसको दिखाना है तो आप दिखा सकते हैं टिक मार के यहाँ से। देखिए आ गया। साइज को थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, रिव्यू कीजिए, ठीक है, ठीक है। पोर्ट्रेट, ठीक है, लैंडस्केप, रिव्यू, ओके कीजिए। यहाँ सी सेटअप का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर है। मूव और कॉपी शीट है, इस पर क्लिक कीजिए आप दोस्तों, ठीक है। इंसर्ट हेयर है, इस पर ओके कीजिए। देखिए तो ये drawing का पूरा कंप्लीट जो कॉपी था दोस्तों आपका यहाँ पे शीट टू में पूरा कंप्लीट कॉपी हो गया, ठीक है, क्लियर है। अब शीट वो drawing वन है, क्रिएट अ कॉपी, इस पर क्लिक कीजिए। देखिए फिर से क्रिएट कॉपी हो गया, ठीक है। तो ये कॉपी और मूव करने के लिए आपको दोस्तों यहाँ पे काम में आएगा, ठीक है। इसको कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए माउस का राइट क्लिक कीजिए, सीट अगर कुछ अपडेट करना है तो यहाँ बस आप अपडेट कर लीजिए, ठीक है। ये हो चुका है अपडेट यहाँ पे। चलिए तो ये बेसिक था दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन का दोस्तों, ठीक है। कैसे कैसे हम लोग नया क्रिएट करते हैं और कैसे कैसे साइज को हम लोग यहाँ पे मेंटेन करते हैं, ठीक है। साइज स्केल का आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, पूरा लिखा आ रहा है, ठीक है। आने वाले लेक्चर में जो बचे हुए ऑप्शन हम लोग एक एक करके हम लोग दोस्तों समझेंगे, ठीक है। तो होप यहाँ तक का जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों तो आज के लिए इतना ही। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों। धन्यवाद।